नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
vidarbha के 13 लाख व्यापारियों की अग्रणी व शीर्ष संस्था नाग vidarbha चेंबर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष अश्विन प्रकाश मेहाडिया के साथ चेंबर के पदाधिकारियों ने शिवसेना नेता एवं maharashtra राज्य पर्यावरण विकास मंत्री आदित्य ठाकरे, पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत एवं रामटेक सांसद कृपाल तुमाने से nagpur के विभागीय आयुक्त कार्यालय में मुलाकात की। प्रतिनिधि मंडल ने ज्ञापन सौंपकर सामाजिक सांस्कृतिक सभागृह, वैवाहिक मंगल कार्यालयों, लॉन्स एवं रेसिडेंशियल होटल के वार्षिक संपत्ति कर माफ कर उन्हें पुनः पूर्ण क्षमता के साथ नियमित रूप से शुरू करने तथा nagpur में एलबीटी असेसमेंट की प्रक्रिया को पूर्णतः समाप्त करने में सहयोग करने का निवेदन किया। चेंबर के अध्यक्ष अश्विन प्रकाश मेहाडिया ने चेंबर की ओर से दुपट्टा व पुष्पगुच्छ देकर उनका सत्कार किया। अश्विन प्रकाश मेहाडिया ने कहा कि पिछले 2 साल से कोरोना महामारी के कारण सामाजिक व सांस्कृतिक सभागृह, मंगल कार्यालयों, रेस्टोरेंट एवं रेसिडेंशियल होटल्स, कोचिंग क्लासेस अधिकतर समय बंद रहने के कारण इस वक्त के व्यवसाय आर्थिक रूप से बहुत अधिक पिछड़ गए हैं। इन व्यवसायों से जुड़े हुए लोगों का अपने परिवार का भरण पोषण करना तक मुश्किल हो रहा है। अतः प्रतिनिधि मंडल के सदस्यों ने सरकार से मदद की गुहार लगाई है। जरीपटका स्थित श्री कलगीधर सत्संग मंडल द्वारा सोमवार को गुरु नानक की गद्दी के सातवें स्वरूप श्री गुरु हरिराय साहिब जी का अवतार दिवस श्रद्धापूर्वक मनाया गया। गुरबाणी प्रचारक एडवोकेट माधवदास ममतानी ने उपस्थित श्रद्धालुओं को गुरु हरिराय साहिब के अवतार दिवस के इतिहास के बारे में बताया कि छठवीं पातशाही श्री गुरु हरगोबिंद साहिब की आज्ञा पाकर उनके सुपुत्र बाबा गुरुदित्ता जी ने किरतपुर शहर की सुंदर रचना की। वहीं उनकी पत्नी को गर्भधारण हुआ। प्रसूति के समय किरतपुर में आनंद का वातावरण छा गया। जब सवा पहर रात रह गई तब सुंदर मुखड़े वाले बालक ने अवतार लिया। उस समय अचानक शंख बजने की आवाज सभी को सुनाई दी। सभी मंगल गीत गाने लगे। बाबा गुरुदित्ता जी बालक का जन्म सुनकर बहुत प्रसन्न हुए। सभी आकर उन्हें बधाइयां और शुभकामनाएं देने लगे। बाबा गुरुदित्ता जी ने उस समय विनती भरा पत्र लिखकर एक सेवक को अपने पिता गुरु हरगोबिंद साहिब के पास अमृतसर भेजा कि इस बालक का नाम जो आपको अच्छा लगे वो रखे। गुरु हरगोबिंद साहब जी बच्चे के जन्म की खबर सुनकर बड़े प्रसन्न हो गए और सभी को अन्न, धन, गहने, वस्त्र आदि उपहार बांटे। ऋद्धिधारी ऋषियों की वंदना करने से सब विघ्न टल जाते हैं। ये उद्धार परम पूज्य आचार्य देवानंद जी महाराज के परम शिष्य परम पूज्य मुनिश्री जय कीर्ति जी गुरुदेव ने अपने उद्बोधन में श्री शांतिनाथ गृह चैत्यालय सुनील पेंढारे के निवास स्थान पर कहा। दरअसल मुनि चार प्रकार के होते हैं, ऋषि, मुनि, यति और अनगार। ऋषि वे हैं ऋषि वे हैं जिन्हें उच्च तपस्या से 64 ऋद्धियां प्रकट होती है, जो ऋद्धि प्राप्त होने के बाद 500 योजन का भी दर्शन कर सकते हैं, दूर का स्वाद ले सकते हैं, दूर का सुन सकते हैं। ऋद्धि सामान्य के लिए प्रकट होना असंभव है। जो ऋद्धि अवस्था को प्राप्त करते हैं उन्हें ऋद्धिधारी कहते हैं। जो मौन रहते हैं वे मुनि कहलाते हैं। जो जंगलों में गुफाओं में रहते हैं उन्हें यति कहते हैं। ये उपवास भी लंबे समय तक करते हैं। अनागर वे होते हैं जो नग्न दिगंबर है और जिन्होंने घर को छोड़ा है।
इस पंचम काल में ऋषि, मुनि, यति नहीं होते। चतुर्थ काल में विशेष तपस्या से ही होते हैं। जो भविजन श्रद्धा भक्ति से चौसठ वृद्धि विधान करेंगे, वे नवनिधि, यश, संपत्ति, समृद्धि, अतुल सुख के भंडार को हासिल कर सकते हैं। गुरुदेव ने ऋषि मुनियों से जुड़े और भी कई अनजान पहलुओं पर प्रकाश डाला। nagpur महानगर पालिका के एनडीएस दस्ते ने सोमवार को दो प्रतिष्ठानों के खिलाफ कार्रवाई की और बारह हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया। उपद्रव खोजी दल ने धंतोली जोन के अंतर्गत कुकड़े लेआउट में पवार सभागृह के खिलाफ कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की और पांच हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया। इसी तरह सतरंजीपुरा जोन के अंतर्गत नामदेव नगर कामठी रोड स्थित आलिशान सेलिब्रेशन लॉन के खिलाफ कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की और सात हजार रुपए का जुर्माना वसूला। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और एनडीएस प्रमुख वीरसेन तांबे के नेतृत्व में ये कार्रवाई की गई है। nagpur महानगर पालिका के पहल से एवं सॉफ्टबॉल एसोसिएशन ऑफ इंडिया तथा maharashtra राज्य सॉफ्टबॉल एसोसिएशन के सहयोग से भारतीय पुरुष और एशियाई अंडर 23 सॉफ्टबॉल चयन टेस्ट सोमवार को संपन्न हुआ। डिविजनल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में आयोजित इस समापन कार्यक्रम में जिला कलेक्टर आर विमला, पूर्व विधायक सुधाकर कोहाले, nagpur महानगर पालिका के खेल अधिकारी Piyush Ambulkar, institute of science के शारीरिक शिक्षण संचालक डॉक्टर माधवी मार्डीकर, समाज सेवक चंदन सिंह रोटेले, खेल संगठक अजय हिवरकर, प्रवीण मानवटकर, डॉक्टर सूरज सिंह यवतीकर, डॉक्टर विवेक शाहू आदि मान्यवर उपस्थित थे। जिलाधिकारी आर विमला ने कहा कि सॉफ्टबॉल क्रिकेट का एक वैकल्पिक खेल है और ये बहुत खुशी की बात है कि इस खेल को खेलने के लिए आजकल कई खिलाड़ी आगे आ रहे हैं। देश के विभिन्न हिस्सों से खिलाड़ी एशियन सॉफ्टबॉल चयन परीक्षा के लिए nagpur पहुंचे थे। टूर्नामेंट के दौरान खिलाड़ियों ने अपने हुनर को साबित करने की कोशिश की। सफल खिलाड़ियों का चयन एशियन चैंपियनशिप के लिए किया जाएगा। जिलाधिकारी एवं अन्य मान्यवरों ने सभी खिलाड़ियों को बधाई दी और आने वाले टूर्नामेंट के लिए शुभकामनाएं भी दी। इस अवसर पर जिला कलेक्टर ने देश के विभिन्न हिस्सों से पिछले साल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को सम्मानित किया। नंदगांव के स्थानीय महिलाओं के एक प्रतिनिधिमंडल ने सोमवार को राज्य के पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे से मुलाकात की और एक विस्तृत ज्ञापन सौंपा, जिसमें बताया गया कि खापरखेड़ा थर्मल पावर स्टेशन के फ्लाई ऐश से होने वाले पानी और वायु प्रदूषण के कारण उनके बच्चे किस तरह कई बीमारियों से पीड़ित हो रहे हैं। पत्र में गांव की भावी पीढ़ी की सुरक्षा के लिए Nandgaon fly ash dump site को स्थायी रूप से बंद करने और इसके पुनर्जीर्णोद्धार की मांग की गई। ये पत्र महिला स्वयं सहायता समूह की उन माताओं ने लिखा है जो राष्ट्रीय अभियान वॉरियर मॉम्स की सदस्य है। नंदगांव की सरपंच सोनाली मनोज वरखाड़े के नेतृत्व में माताओं ने ठाकरे को राज्य निकायों को फ्लाई ऐश डंपिंग तत्काल रोकने संबंधी समयानुकूल निर्देश देने के लिए धन्यवाद दिया। वरखाड़े ने कहा कि हालांकि वर्तमान कार्रवाई से निश्चित रूप से राहत मिली है, लेकिन हमने मंत्री आदित्य ठाकरे से अनुरोध किया है कि फ्लाई ऐश डंपिंग पर यह प्रतिबंध स्थायी होना चाहिए और राख से हुए नुकसान की तत्काल भरपाई करना भी बेहद जरूरी है। उन्होंने आगे बताया कि राख का ढेर गर्मियों में सूखने के बाद अन्य गांवों, खेतों और नदियों तक फैल जाएगा, जो बेहद हानिकारक है।
14 फरवरी 2019 को पुलवामा में आतंकवादियों द्वारा धोखे से 44 जवानों को शहीद किया गया। उसी दिन को देश की सरकार ने ब्लैक डे घोषित किया है। शहीदों के सम्मान और याद में वैश्य एकता परिषद के कार्यालय में भारत माता का पूजन कर पांच दीप जलाकर उस दिन शहीद हुए जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। संस्था के राष्ट्रीय वरिष्ठ उपाध्यक्ष तथा प्रदेश अध्यक्ष रामकृष्ण गुप्ता के सानिध्य में सर्वश्री रामचंद्र अग्रहरि शंकर गुप्ता, कृष्ण मुरारी, शिवहरे, संतोष गुप्ता, मनोज गुप्ता, सरोज गुप्ता, खुशबू गुप्ता आदि ने श्रद्धा सुमन अर्पित किए। रामकृष्ण गुप्ता ने कहा कि नागरिकों को पश्चिमी संस्कृति को भुलाकर भारतीय संस्कृति को अपनाकर आज के दिन शहीदों के सम्मान में दीपक जलाने तथा उनके सम्मान में प्रार्थना करनी चाहिए। हमारे सशस्त्र सेनाओं एवं अर्धसैनिक बलों के जवानों की वजह से ही आज हमारा देश सुरक्षित है। वे अपने परिजनों को छोड़कर दिवाली, दशहरा, होली, ईद, बर्फीली पहाड़ियों एवं विपरीत परिस्थितियों में मनाते हैं। इन वीर जवानों का देश के लिए योगदान अतुलनीय है। वाड़ी के उत्तर भारतीय सभा शाखा व श्री राजपूत करणी सेना की ओर से सोमवार को 2019 में हुए पुलवामा आतंकवादी हमले में शहीद जवानों को भावपूर्ण श्रद्धांजलि अर्पित की गई। शाहू लेआउट स्थित बांके बिहारी मंदिर में आयोजित इस श्रद्धांजलि कार्यक्रम में उत्तर भारतीय सभा वाड़ी शाखा के अध्यक्ष प्रवीण सिंह व श्री राजपूत करनी सेना के अध्यक्ष सुष्मित सिंह राजपूत ने सभी शहीद हुए सैनिकों की तस्वीर पर माल्यार्पण किया और उन्हें श्रद्धांजलि दी। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि ये दिन देश के लिए एक काला दिन था। इन शहीदों के बलिदान को देश हमेशा याद रखेगा। केंद्र सरकार का ध्यान आकर्षित करते हुए संस्था के पदाधिकारियों ने इस मामले में दोषियों को दंड देने की मांग की है। इसके पश्चात मान सिंह ठाकुर, पुष्कर सिंह राजपूत, हर्ष सिंह, संतोष सिंह, विक्रम गौड़, सुबोध कुमार, राधेश्याम बामल के साथ साथ महिला पदाधिकारियों ने भी मोमबत्तियां जलाकर शहीदों के तस्वीर के आगे रखा और मौन धारण कर वीरों को श्रद्धा सुमन अर्पित किए। श्री मधुसूदन बापूजी की प्रेरणा से श्री राधा कृष्ण भक्त परिवार की ओर से दामोदर प्रभु जी द्वारा सात दिवसीय भागवत कथा सोशल मीडिया पर प्रतिदिन दिखाई जा रही है। आज की कथा में दामोदर प्रभु जी ने नाम की महिमा सुनाई। अजामिल पापी ने अंत समय में पुत्र नारायण का नाम लिया, अनजाने में ही सही, लेकिन भगवान का नाम लेने पर उसे भगवान के दूत लेने आ गए, क्योंकि देहधारी का फल यही भजमन कृष्ण मुरार, मनुष्य जन्म की मौज ये मिले ना बारंबार। ये मनुष्य जन्म हमें बार बार नहीं मिलेगा, इसी जन्म में हम भगवान का नाम ले सकते हैं। पशु जन्म ये अवसर नहीं है, इसलिए इसी जन्म में भगवान का नाम लेकर अपना जीवन सफल करें। यदि भगवान का नाम लेंगे तो अंत समय में अजामिल की तरह हमें भी भगवान के दूत लेने आएंगे। ये कथा प्रतिदिन YouTube channel Damodar Das, Facebook page Damodar Das पर दोपहर तीन बजे से शाम छह बजे तक लाइव रहेगी। आज भागवत के चौथे दिन पर भगवान श्री कृष्ण का जन्मदिन मनाया जाएगा। भगवान का कीर्तन होगा एवं माखन मिश्री का प्रसाद बटेगा। सभी भक्त घर पर बैठे सोशल मीडिया पर भागवत कथा का अवश्य लाभ ले।
आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। जुनी कामठी थाने के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक राहुल शिरे के मार्गदर्शन पर एवं खैरी ग्राम पंचायत सरपंच व सरपंच संगठना परिषद तालुका अध्यक्ष बंडू कापसी की प्रमुख उपस्थिति में खैरी ग्राम पंचायत प्रांगण में साइबर crime जागरूकता दिवस मनाया गया। इस अवसर पर साइबर अपराध पर प्रभावी तरीके से नियंत्रण के लिए साइबर सुरक्षा से प्रशिक्षित पुलिसकर्मियों ने छात्र छात्राओं, ग्राम पंचायत के सदस्यों व आम जनता को साइबर अपराध से बचने के गुर सिखाए और जागरूकता फैलाई। maharashtra नवनिर्माण वाहतूक सेना शाखा नीलडोह हिंगना विधानसभा क्षेत्र द्वारा केंद्रीय परिवहन मंत्री और राज्य परिवहन मंत्री, प्रादेशिक परिवहन अधिकारी, nagpur ग्रामीण आरटीओ को कोरोना महामारी के मद्देनजर एवं आर्थिक तंगी से जूझ रहे मिनी ट्रांसपोर्टर को आर्थिक दिलासा देने हेतु मांग की गई। दरअसल ग्रामीण क्षेत्र के मिनी ट्रक और ऐसे ही कई अन्य प्रकार के वाहन चालकों पर maharashtra औद्योगिक विकास महामंडल एमआईडीसी में कंपनियों के गेट के सामने ओवरलोडिंग और विविध प्रकार के चालान के माध्यम से जुर्माना वसूल किया जा रहा है। इसीलिए maharashtra नवनिर्माण वाहतूक सेना के सरचिटनीस महेश शाहू और स्थानीय मनसे पदाधिकारियों द्वारा मुद्दा उठाया गया है। संबंधित विभाग को पत्र द्वारा परिस्थिति के बारे में सरकार को अवगत कराने की बात कही जा रही है। हेमंत गडकरी के मार्गदर्शन में एवं महेश शाहू के नेतृत्व में योगेश चनापे, सोपान टिकार, नितिन भिवापुरे, उमेश वात्सुलकर, चांगदेव टिकार, साबिर शेख, जयंता योगेश रेवतकर, शैलेश मोटघरे, विजय नागोसे, नीलेश्वर भोयर, राजेश बारेकर, रामटेके, गोपाल येलेकर, राजेश अढ़ाऊ, भाऊराव गिरेपुंजे, प्रकाश येलेकार, इकबाल मालधारी, जावेद शेख, बाला भिवापुरे, भास्कर शंभरकर, किशोर हिवसे की उपस्थिति में ज्ञापन सौंपा गया। राष्ट्रीय स्तर पर कोल इंडिया नर्सेस एसोसिएशन ने सोमवार को सांकेतिक आंदोलन कर कोल इंडिया के सीएमडी को विविध मांगों का पत्र स्थानिक वैद्यकीय अधिकारियों के मातहत दिया है। दरअसल अस्पताल की रीढ़ की हड्डी ही नर्स होती है।
हमेशा सेवा कार्य के लिए वे तत्पर और तैयार रहती है। कोरोना काल में भी नर्सों ने अपनी जान जोखिम में डालकर गहरी निष्ठा से परिवार से अलग रहकर मरीजों की सेवा की थी। किंतु अन्य केंद्रीय व सार्वजनिक इकाइयों की तुलना में कोल इंडिया के नर्सों के पदनाम, कैरियर ग्रोथ व विभिन्न भत्तों में असमानता है। कोल इंडिया नर्सेस एसोसिएशन द्वारा कोल इंडिया के अध्यक्ष सह प्रबंध निदेशक से अपने कैरियर ग्रोथ, नर्सिंग व पोशाक भत्ता एवं पदनाम परिवर्तन संबंधित लंबित मांगों को लेकर ध्यान आकर्षित करने हेतु कोल इंडिया के सभी सहयोगी कंपनी इकाई के क्षेत्रीय व केंद्रीय अस्पताल सहित डिस्पेंसरी एवं प्राथमिक उपचार केंद्र प्रमुखों के जरिए ज्ञापन सौंपा गया। कोल इंडिया के सभी इकाई, क्षेत्र व केंद्रीय अस्पताल सहित डिस्पेंसरी एवं प्राथमिक उपचार केंद्रों में आगामी समय में अपनी मांगों के समर्थन में कोल इंडिया प्रबंधन का ध्यान आकर्षित करने के लिए बगैर कार्य बाधित किए कोल इंडिया नर्सेस एसोसिएशन के सदस्यों द्वारा शांतिपूर्ण प्रदर्शन किया गया। अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद नई दिल्ली के तत्वावधान में राज्य युवा अध्यक्ष लक्की जाधव के नेतृत्व व प्रदेश उपाध्यक्ष दिनेश शेराम के मार्गदर्शन में vidarbha युवा अध्यक्ष राहुल मेश्राम ने राज्य के आदिवासी विकास मंत्री केसी पाडवी से मुलाकात की। उन्होंने आदिवासी समाज के सर्वांगीण विकास, शैक्षिक तथा रोजगार संबंधी चर्चा के बाद उचित मांगों का ज्ञापन सौंपकर समस्याओं का निराकरण करने की बात कही। समस्याओं में प्रमुखता से सुराबर्डी nagpur स्थित गोंडवाना संग्रहालय के कार्य को गति देकर शीघ्रता से पूरा करने, राष्ट्र संत तुकडोजी महाराज nagpur विद्यापीठ की सीनेट सभा में मंजूर गोंड राजे बख्त बुलंद शाह आदिवासी अध्ययन केंद्र को सहायता निधि व मान्यता प्रदान करने, आदिवासी खिलाड़ियों के लिए गोंडवाना क्रीड़ा प्रबोधनी nagpur में शुरू करने, मिल्क प्रोडक्ट हेतु क्लस्टर निर्माण के लिए अनुदान, बेरोजगार के लिए विशेष पद भर्ती मुहिम व आदिवासी सामाजिक समस्याओं के लिए संगठन पदाधिकारियों की नियमित बैठक लेने, आदिवासी संशोधन प्रशिक्षण संस्था पूना द्वारा बेरोजगार युवाओं के लिए चलाई जा रही कौशल विकास प्रशिक्षण संस्था का आयुक्त स्तर पर चयन करने आदि मांग शामिल है। हेमाडपंथी शिव मंदिर कमेटी सावनेर द्वारा तालुका वकील संघ सावनेर के नवनियुक्त सचिव एडवोकेट भूपेंद्र पुरी का पुष्पगुच्छ देकर सत्कार किया गया। इस अवसर पर मंदिर कमेटी के अध्यक्ष नरसिंह हजारी, सचिव लोकेश सेवके, एडवोकेट चंद्रशेखर बरेठिया, मनोज बसवार, किशोर गुहारीकर, आत्माराम कमाले, राजू गुहारीकर, सोमचंद सेवक, श्रीकृष्ण मेहंदोल व सदानंद मोवाड़े उपस्थित थे। इस अवसर पर सावनेर वकील संघ के भूतपूर्व अध्यक्ष एडवोकेट चंद्रशेखर बरेठिया ने कहा कि एडवोकेट भूपेंद्र पुरी एक युवा तथा होनहार वकील के साथ ही अच्छे संगठक है। गरीब समाज बंधुओं की मदद के लिए सदैव तत्परता से भाग लेना तथा मदद करना उन्हें और बड़ा बनाता है। तो वहीं एडवोकेट भूपेंद्र पुरी ने हेमाडपंथी शिव मंदिर समिति द्वारा किए गए सत्कार के प्रति कृतज्ञता व्यक्त कर सभी का आभार माना।
स्थानीय सेठ केसरीमल पोरवाल जूनियर कॉलेज में एल्यूमिनी एसोसिएशन द्वारा ग्यारहवीं व बारहवीं के विद्यार्थियों के दो दिवसीय वैक्सीनेशन कैंप का आयोजन शुक्रवार व शनिवार को किया गया। वैक्सीनेशन कैंप के दो दिवसीय दूसरे चरण में कुल 644 विद्यार्थियों को टीका लगाया गया। ज्ञात हो कि इसके पहले एसोसिएशन द्वारा पहले चरण में कुल 1000 विद्यार्थियों को टीका लगाया गया था। वैक्सीनेशन कैंप में ग्रामीण अस्पताल की नीलम खोबरागड़े, सीमा नगरारे, कुंदा पिल्लेवान, सारिका परिपगार, आनंद राउत एवं मंगेश खांडेकर सहित अन्य कर्मचारियों ने अपना सहयोग प्रदान किया। वैक्सीनेशन कैंप के सफलतार्थ कॉलेज में principal doctor M B Bagde, alumni association के सचिव डॉक्टर इंद्रजीत बसु, जूनियर कॉलेज की वाइस प्रिंसिपल सुनीता भौमिक, पर्यवेक्षक professor doctor Sudhir Agarwal, doctor Sudeep Mandal, professor Vibhi Vanjari, professor Manoj Sapate, professor Hina Kausar, professor Vrinda Maundekar, professor Varatkar, professor Marchatwar, Lalit Masurkar, Kiran Pudke, Kiran Pethe, Vaishali Maske, Kamal Gandhewar, Gyaneshwar Revatkar आदि ने सहकार्य किया। nagpur की जॉइंट कमिश्नर द्वारा शुरू किए गए पुलिस दीदी उपक्रम के अंतर्गत 12 से 18 उम्र के स्कूली छात्राओं के सुरक्षा हेतु स्कूलों में जनजागृति अभियान चलाया जा रहा है। हिंगना एमआईडीसी थाना अंतर्गत थानेदार उमेश बेसकर की प्रमुख उपस्थिति में शांति निकेतन स्कूल राजीव नगर और जिला परिषद हाई स्कूल नीलडोह में इस उपक्रम के अंतर्गत स्कूली छात्राओं के साथ घटित होने वाले अप्रिय घटना से कैसे निपटे, इस बारे में मार्गदर्शन किया गया और मोबाइल व सोशल मीडिया से होने वाले crime के बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी दी गई। छात्राओं ने पढ़ाई की ओर ज्यादा ध्यान केंद्रित करना चाहिए और उज्जवल भविष्य की ओर कैसे आगे बढ़ना चाहिए, ये मार्गदर्शन पुलिस अधिकारियों द्वारा दिया गया। इस कार्यक्रम के दौरान महिला पुलिस एएसआई के हाथों सभी छात्राओं को गुलाब देकर स्वागत किया गया और उनके उज्जवल भविष्य की कामना भी की गई। वहीं छात्राओं के लिए एक हेल्पलाइन नंबर भी साझा किया गया। इस दौरान हिंगना एमआईडीसी के थानेदार उमेश बेसकर, महिला पुलिस अधिकारी, खुफिया पुलिस अधिकारी और पुलिस स्टाफ, स्कूल के प्रिंसिपल और शिक्षकगण मौजूद थे। कामठी प्रभाग 16 में स्थित कुंभारे कॉलोनी में दादा साहेब कुंभारे एकता मंच के तत्वावधान में न्यू कामठी पुलिस थाना के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक संतोष वैरागड़े के मार्गदर्शन में महिला जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया गया। पुलिस उपनिरीक्षक गीता रासकर व महिला सिपाही सविता शिंगाड़े ने कहा कि पुलिस थाने में आपसी झूठे मामलों को लेकर न आए, महिलाओं को अपने अधिकारों के प्रति जागरूक रहने एवं अत्याचार के खिलाफ आवाज बुलंद करने की बात कही। महिलाओं को पुरुषों के मुकाबले अब समान अवसर मिलने लगे हैं। उन्होंने आसपास होने वाले अपराधों का विरोध करने की भी अपील महिलाओं से की, साथ ही अपराध व अपराधियों के बारे में अवगत कराया। इसी दौरान उन्होंने कानून में महिलाओं के अधिकारों के बारे में विस्तार से जानकारी दी। इस अवसर पर नगर परिषद की पूर्व पार्षद स्नेहलता सावला गजभिये ने भी मार्गदर्शन किया। इस अवसर पर संगीता रहाटे, वैशाली बंसोड़, सुरेखा खांडेकर, इंदु भावे, विशाखा गेड़ा, पिंकी बाम्बोर्डे सहित अन्य महिलाएं व छात्राएं उपस्थित थे।
ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर दो हज़ार सात सौ छप्पन वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर एक लाख चालीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत चार मामलों में चार आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे बाईस हजार सात सौ रुपए का सामान भी जब्त किया गया। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत आठ मामलों में अठारह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे तिरासी हजार पाँच सौ रुपए का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने ये आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें। nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने सोमवार को बगैर मास्क के घूमने वाले 48 गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और उनमें से प्रत्येक से पाँच सौ रुपए के अनुसार चौबीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। पिछले कुछ महीनों में मनपा की टीमों ने पैंतालीस हजार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और अब तक दो दशमलव शून्य आठ करोड़ रुपए से अधिक राशि का जुर्माना वसूला है। शहर के मामले कुछ हद तक कम जरूर हुए हैं, लेकिन कोरोना वायरस से संक्रमण का खतरा अब भी टला नहीं है। अब भी अनेक जगहों पर नागरिक सामाजिक दूरी के नियमों की धज्जियां उड़ाते नजर आ रहे हैं। शहरी हिस्सों में बगैर मास्क के नागरिक खुलेआम बाजारों जैसी जगहों पर घूमते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि खतरनाक साबित हो सकता है। इसके चलते उपद्रव खोजी दल द्वारा इस प्रकार के गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। ऐसी हरकतों से ये गैर जिम्मेदार नागरिक खुद के तथा खुद के परिजनों के स्वास्थ्य के साथ-साथ समाज और शहर के लोगों के स्वास्थ्य को भी खतरे में डाल रहे हैं।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।